Welcome back to my channel cook with Shahi. आज हम आप लोगों के लिए एकदम फूली फूली सी क्रिस्पी कचौड़ी की रेसिपी लेके आए हैं। चलिए हम शुरू करते हैं। बहुत आसान तरीके से ये कचौड़ी बन के तैयार होगा। पहले हम एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। दो इंच का टुकड़ा अदरक, चार से पाँच पीस हरी मिर्ची, वन टीस्पून ज़ीरा। अब एक मिक्सी जार में इसको ऐड करके, थोड़ा सा पानी ऐड करके एकदम फाइन से इसका हम पेस्ट बना लेंगे। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। ये 500 ग्राम आटा है, मैदा नहीं है। हाफ़ कप ये उड़द दाल की पाउडर है, इसको धुआंस भी कहते हैं। बहुत आसानी से किराने की दुकान पर मिल जाएगा। वन टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, अजवाइन, दो पिंच के करीब हींग, एक टेबल स्पून ऑयल ऐड करके इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मेरी नई नई रेसिपी आप तक पहले पहुँचे। अब ये पेस्ट हम ऐड कर देंगे ज़ीरा, मिर्चा, अदरक का। अब इसमें पानी ऐड करते हुए एकदम नरम सा इसका हम डो बना लेंगे। अभी इसमें जो हमने दाल के पाउडर ऐड करे हैं वो फूलेगा, आटा हमारा अच्छे से सेट हो जाएगा। आप लोग हमें सपोर्ट करिए, आप लोगों के लिए इजी टेस्टी रेसिपी लेके हम आते रहेंगे। अब हम आटे को 10 मिनट के लिए ऊपर से ऑयल लगा के रेस्ट होने के लिए रख देंगे। अच्छे से आटा हमारा सेट हो जाएगा। दस मिनट हो चुके हैं। अब इस तरीके से हम थोड़ा सा और गूंद लेंगे इसको। देखिए अच्छे से हमारे आटे सेट हो चुका है। अब छोटी छोटी सी हम लोइयाँ बना लेंगे, पूड़ी की साइज़ की लोई हम बना लेंगे। बहुत इजी तरीके से ये कचौड़ी बन के तैयार होगा, एकदम हलवाई वाला ये कचौड़ी बन के तैयार होगा। न दाल भिगे भिगाने का झंझट, न पीसने का, न स्टफ़ करने का। और जब आपका दिल करे तब आप इस तरीके से कचौड़ी बना लीजिए। किसी फंक्शन वगैरह में यूं ही आप बनाइए, किसी भी सब्ज़ी के साथ आप इसे इंजॉय कर सकती हैं। अब पूड़ी के साइज़ का हम बेल लेंगे। हमने अपने रैक को अच्छे से साफ़ करके हम उसी पे बेल रहे हैं। आप चाहे तो चौके पे भी बेल सकती हैं। इसी तरीके से हम सारी पूड़ियाँ बेल लेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो रहा है।
अब ऑयल में हम इस तरीके से डाल के फ्राई कर लेंगे। उलट पलट के लाइट गोल्डन कलर फ्राई करेंगे। स्पैचुला से प्रेस करते हुए इसको हम फुला देंगे। इस तरीके से देखिए हमारी कचौड़ी फूल गई है। इसी तरीके से हम सारे फ्राई कर लेंगे। उलट पलट के दो मिनट हम फ्राई करेंगे। अब हमारी कढ़ाई बड़ी है, इसमें हम और भी ऐड करके फ्राई कर लेंगे। आप जितनी बड़ी आपकी कढ़ाई उसी हिसाब से आप फ्राई करिए। बहुत फटाफट से ये कचौड़ियाँ बन के तैयार हो जाएगी। आप एक बार ज़रूर बनाइए, सभी को बहुत पसंद आएगा। अब इसी तरीके से हम सारी कचौड़ियों को फ्राई कर लेंगे। अब आपको गर्मा गर्म सर्व करके दिखाएँगे। बहुत ही क्रिस्पी फूली फूली कचौड़ी बन के तैयार है। आप किसी भी सब्ज़ी के साथ एंजॉय करिए। सूरन के सब्ज़ी के साथ बहुत बेस्ट माना गया है इसको, उड़द दाल की कचौड़ी को। आपको हम तोड़ के दिखा रहे हैं। देखिए कितना क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है। इस तरीके से बनाइए, अपने फैमिली वालों के साथ एंजॉय करिए। आपने हमारे वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।